हैलो फ्रेंड्स शोमस्ट्रेस्ट्रेस्ट्रेसिपीज में आप सबको स्वागत है आज मैं पोटेटो उइद पॉपी सिर्स की एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ ए बेंगली में बहुत भेमास है लेकिन वीडियो देखने से पहले जिनोंने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्रा की वाच्छे लगने पर लाइक और शेया ज़रूर कीजिएगा अब चलिए इस टेस्टी एंड इजी रेसिपी को देख लेते है क्या-क्या इंगिडिन्स के ज़रुरत है ले लिया है मैंने आलू आलू को क्यूब स्छेप में कट लिया है अब देख सकते हो ले लिया है प् ग्रीन चीली स्लाइस्ट आर कलउंजी थोड़ा सा और पूरा रेसिपी मास्टाड ऊयल में बनाऊंगी। मास्टाड ऊयल में ज़्यादा टेस्टी होते हैं आप चाहे तो दूसरे कोई भी ओईल यूज़ कर सकते हो पेन चड़ा कर तेल को गरम कर लिया और कालंजी और ग्रीन चीली थोड़ा सा डाल दिया 2-3 मिनिट तक भून लिया उसके बाद आलू को डाल दिया और आलू हम हलका सा प्राई कर लेंगे 1-2 मिनिट तक उसके बाद हम डाल देंगे ओनियोन ओनियोन और आलू को मैं एक ही साथ फ्राइ करूंगी धक्कन लगा के फ्राइ करूंगी दोनों एक साथ नरम हो जाएगा 2-4 मिनिट तक कभर कर लिया उसके बाद कभर हटा के फिर से हम चला लेंगे हलका सा गोल्डेन ब्राउन होने तक हमें फ्राइ करनी होगी और फिर से एक बार कभर कर दिया ए रेशीपी बनाते बाद आपको बीच बीच में कभर करनी होगी और कभर उठा के फिर चला कर देखना होगा डाल दिया है अब हल्दी पाउडर और रेड चिली पाउडर डाल दिया है पॉपी सीट पेस्ट खस खस यानि और आच्छी तरह तीन चर मिनिट तक मीडियाम टू लो फ्लेम में फ्राइ कर लेंगे तक ही पॉपी सीट जो काच्छे पन रहते है वो चला जाए उसके बाद आट करेंगे मैं दो काप पानी लिया तकी आच्छी तरह आलू बोयल हो सके और थोरा सा हलका सा ग्रेफी रहते हुए इसको उतरना होगा क्योंके आलू बाद में पानी सोक लेते है यह आपको इयाद राखनी होगी नमक को आट कर दिया और आच्छी तरह मिला लिया कभर ल आलू नरम हो चुके है अब देख सकते हो आप मैंने चीनी आट करेंगे और ग्रीन चीली आट करेंगे ग्रीन चीली यह थोड़ा सा मैंने रख लिया था बाद में डालने से ग्रीन चीली का बहुत ही अच्छा स्मेल आते है इसलिए बाद में डाला चीनी आट कर लिया आप कोई भी चीनी white या brown sugar यूज़ कर सकते हो और चीनी अगर पसंद ना आए तो skip भी कर सकते हो अच्छी तरह मिला लिया आप gas oven को आप करके मैंने cover करके 5 मिनिट तक wait किया तकी आच्छी तरह smell उसमें आ जाए और आच्छी तरह पक जाए आप देख सकते हो कितना आच्छे texture और color कर आए है बहुत ही अच्छे tasty recipe है आप मैंने शार कर दूंगी एक serving bowl में आप रेसीपी जोरू ट्राइ कीजिए और आपना उनुभाब मेरे साथ मेरे comment box में share कीजिए आप राइस के साथ रेसीपी बहुत ही अच्छा लगते है लेकिन रोटी के साथ भी आप खा सकते हो बच जल्दी से एक नए रेसीपी लेकर तब तक के लिए बाबाई और कर भी नए रेसीपी के ख्वाईश हो तो comment box में लिखना मत भूलिएगा